हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को गुड मॉर्निंग। मेरा नाम Ravina shekhawat है और मैं अपनी channel Sparking Future Sshekhawat bankers पर आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हमेशा की तरह मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक important current affair सेशन। अगर आपको ये current affair सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारा आज क्वेश्चन ऑफ द डे है, निम्नलिखित में से किस एक स्थलीय ग्रह निम्नलिखित में से किस एक को स्थलीय ग्रह कहते हैं? इसके ऑप्शंस हैं बुध, गुरु, शनि, यूरेनस। फ्रेंड्स, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आपके ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट बॉक्स में आपका जो योगदान है और लाइक्स करते हैं, ये सब मेरे लिए मोटिवेशन है। सो, हमारा आज का पहला क्वेश्चन, किस संस्थान ने नोवेल पैथोजेंस ऐसे जीवों पर उत्पत्ति के लिए एक वैज्ञानिक सलाहकार समूह का गठन किया? इसके ऑप्शंस है W H O, W T O, F P O, I M F. इसका राइट आंसर है W H O. World Health Organization ने नोवेल पैथोजेंस पर उत्पत्ति के लिए एक वैज्ञानिक सलाहकार समूह का गठन किया। डब्ल्यू एच ओ के जो महानिदेशक इन्होंने जो रोग, जो नोवेल जो रोगजनक हैं उन पर उत्पत्ति के लिए एक डब्ल्यू एच ओ का वैज्ञानिक सलाहकार समूह का गठन किया है। ऐसे जिस सचिवालय को उभरते और फिर से उभरते रोगजनकों पर तकनीकी और वैज्ञानिक विचारों पर सलाह देगा। एक भारतीय महामारी महामारी विज्ञानी डॉक्टर रमन गंगाखेडकर कोविड नाइन्टीन महामारी की उत्पत्ति का निर्धारण करने के लिए डब्ल्यू एच ओ के वैज्ञानिक सलाहकार समूह का हिस्सा है। मतलब जो डब्ल्यू एच ओ ने जो टीम बनाई इसमें भारत के भी एक वैज्ञानिक शामिल है जो पेंडेमिक से रिलेटेड रिसर्च करते हैं। W H O World Health Organization, इसकी स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसके हेड हैं टेड्रोस अदनोम। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, माई पार्किंग ऐप किसने लॉन्च किया? इसके ऑप्शंस हैं निर्मला सीतारमण, अनुराग ठाकुर, अश्विनी वैष्णव, धर्मेंद्र प्रधान। इसका राइट आंसर है अनुराग ठाकुर। अनुराग ठाकुर ने माई पार्किंग ऐप लॉन्च किया है। Broadcasting engineering consultant India limited और दक्षिणी दिल्ली नगर निगम ने एस डी एम सी नगरपालिका सीमा के अंदर सभी अधिकृत पार्किंग का विस्तार करने के लिए आई ओ टी सक्षम ऐप सहयोग किया है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, नीति आयोग का महिला उद्यमिता मंच कितनी महिलाओं को सम्मानित करेगा? इसके ऑप्शंस हैं अस्सी, पचास, पचहत्तर, पैंतालीस। इसका राइट आंसर है पचहत्तर। नीति आयोग का महिला उद्यमिता मंच पचहत्तर महिलाओं को सम्मानित करेगा, पिछहत्तर महिलाओं को। वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड 2021 सशक्त और भारत की दिशा में महिलाओं उद्यमियों को जो योगदान है उसका जश्न मनाएगा। जो महिलाएं रोजगार के क्षेत्र में, मतलब जो स्वरोजगार, जो खुद का जिनका अपना रोजगार है, जो खुद के पैरों पर खड़ा होने की कोशिश कर रही हैं और जो आत्मनिर्भर भारत में योगदान दे रही हैं, उनके लिए जश्न मनाया जाएगा आत्मनिर्भर व्यवसायों का निर्माण करके। W T I awards, U N, Cisco, C S R, F I C C I और ग्रांट थॉर्नटन भारत के साथ साझेदारी के लॉन्च किए जा रहे हैं। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, भारत कब तक शून्य शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्राप्त करने के लिए सौर क्षमता को छप्पन सौ तीस गीगावाट तक बढ़ाएगा? इसके ऑप्शन हैं 2030, 2040, 2050, 2070। इसका राइट आंसर है 2070। भारत 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्राप्त करने के लिए सौर क्षमता को छप्पन सौ तीस गीगावाट तक बढ़ाएगा। 2070 में सौर ऊर्जा उत्पादन की के लिए भारत की कुल 4.6% भूमि की आवश्यकता होगी। अगर हमें 2070 तक सौर ऊर्जा उत्पादन बढ़ाना है तो हमारी जो भूमि होगी वो 4.6% इसके यूज में आएगी। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, आईबीबीआई के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया है? इसके ऑप्शन है नवरंग सैनी, अमिताभ चौधरी, अमीश मेहता, ए के गोयल। इसका राइट आंसर है नवरंग सैनी। नवरंग सैनी आईबीबीआई के अध्यक्ष बने हैं। इन्हें तीन महीने की अवधि के लिए नियुक्त किया गया है। ये एस साहू की जगह लेंगे। इसके अलावा जो अमिताभ चौधरी है, इनको आरबीआई ने एक्सिस बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में पुनर्नियुक्त किया है। इसके अलावा जो अमीश मेहता हैं, ये क्रिसिल के एमडी एंड सीईओ नियुक्त किए गए हैं। इसके अलावा जो ए के गोयल हैं, इनको यूके बैंक के एमडी एंड सीईओ हैं, ये मतलब प्रेजेंट में यूको बैंक के एमडी एंड सीईओ हैं। अब इनको आईबीए का अध्यक्ष भी चुना गया है। और सबसे लास्ट में हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे, हिमालय क्षेत्र के खनिज संसाधन अल्प क्यों हैं? हिमालय क्षेत्र क्रिस्टलीय शैल से निर्मित है। शैल स्तरों के विस्थापन ने शैल विन्यास को अस्त व्यस्त कर दिया और उसे जटिल बना दिया है। सी का ऑप्शन है जलवायु दशाएं खनिजों के अन्वेषण के लिए उपयुक्त नहीं है। और डी का ऑप्शन है असोम भूभाग के कारण खनिजों का अन्वेषण कठिन हो जाता है। इसका राइट आंसर है बी, शैल सतहों के विस्थापन ने शैल विन्यास को अस्त व्यस्त कर दिया और उसे जटिल बना दिया। खनिज संसाधनों का निर्माण काफी जटिल प्रक्रिया के फलस्वरूप बहुत लंबे समय से होता है। हिमालय के क्षेत्र की आंतरिक प्लेट हमेशा गतिमान रहती है, जिसके कारण वहाँ के जो शैल सतहों का सही ढंग से विन्यास नहीं हो पाता। इस प्रकार अस्त व्यस्त शैलों के अंदर खनिज संसाधनों का निर्माण नहीं हो पाता है। सो फ्रेंड्स, आज की थी ये वीडियो। अगर आपको मेरा ये करंट अफेयर सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड वीडियोज़ को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.